एनटीए ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है। वो नोटिफिकेशन में कहा गया है कि 18 जून के जो परीक्षा हुई थी उसे स्थगित किया जा, किया जाता है। हमारे साथ कुछ स्टूडेंट है जो नेट के एग्जाम दिए थे और जब इस इन लोग को पता चला कि परीक्षा कैंसिल हो गया तो ये काफ़ी निराश हैं और अपने भविष्य को लेके लगातार परेशान हैं। हम कुछ अभ्यर्थियों से बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि परीक्षा जब कैंसिल हुआ तो उसके लेकर कितना परेशान है और अब भविष्य के लेकर कितना चिंतित हैं। और सबसे पहले आप अपना नाम बताइए।
जी, मेरा नाम कुमार मयंक है। मैं एंथ्रोपोलॉजी का छात्र हूँ।
जब आप परीक्षा देने गए थे तो उससे क्या उम्मीद थी कि परीक्षा कितना बढ़िया हुआ और आगे जिस तरह का आप कैंसिल सुनने को मिला उससे आप लोग कितना निराश हुए?
सर, प्रॉब्लम ये है कि हम लोग छः महीने एक साल तक हम लोग प्रिपरेशन करते हैं इसी एग्ज़ाम्स के लिए और ऐसा कैंसिल होता है तो काफ़ी निराशाजनक हम लोग का रह जाता है। तो जैसे कि जनवरी फरवरी में नोटिफिकेशन आता है कि आप लोग का जो एग्ज़ाम है वो ऑफलाइन होगा, तो ये भी नहीं समझ में आया कि अचानक से ऑफलाइन कैसे हो गया एग्ज़ाम। पहले हमेशा सी जब 2017 से जब से एन टी एग्ज़ाम ले रही है तब से ऑनलाइन एग्ज़ाम होते थे, अब अचानक से ऐसे ऑफलाइन हो गया तो वो थोड़ा सा संदेह, थोड़ा संदेह का वो था पात्र, तो उसके बाद फिर निराशा ही रहा।
अच्छा, इसने बत, इन्होंने बताया कि ऑफलाइन परीक्षा हुआ उसके लेकर भी पहले से आशंका लगाई जा रही थी, तो आपके अनुसार से ऑफलाइन या ऑनलाइन परीक्षा बेहतर है?
मेरे हिसाब से तो ऑनलाइन ही बेहतर था क्योंकि अभी ऑफलाइन में ज़्यादा चांसेस होते हैं कि चीट वगैरह के ज़्यादा चांसेस होते हैं, उसमें पेपर लीक होना ये बहुत मतलब आम बात है। तो ऑफ मतलब ऑनलाइन से फिर ऑफलाइन कर देना ये बहुत मतलब हम लोग के लिए भी शौक था कि अचानक से इन्होंने ऐसा क्यों कर दिया, क्योंकि पहले कभी ऐसा हुआ नहीं है।
अच्छा, ऑफलाइन में उस समय भी रंग जाता है रंगने उंगने के, उसके लेके भी आप लोगों को कितना परेशानी है?
हाँ। हाँ, वो उम्र में होता ये होता है कि हमें कलर करना होता है सर्कल को, तो उसमें भी हमारा एक्स्ट्रा टाइम बहुत जाता है और उसमें ये भी चांसेस होता है कि हम लोग कभी गलत भी कर सकते हैं जल्दी जल्दी में। और ऑनलाइन में ये होता है कि अगर हम लोग मिस्टेक भी कर दिए तो उसको हम लोग करेक्ट कर सकते हैं, उसमें ऑप्शंस रहता है हमारे पास।
अच्छा, नेट का एग्जाम आप लोग कब से शुरू कर देते हैं और मतलब किन किन परेशानियों से आप लोग को लड़ना पड़ता है नेट के एग्जाम के लिए?
जैसे नेट का एग्ज़ाम हमारा जैसे साल में दो बार होता है, तो छः महीने से हम लोग तैयारी करते हैं उस चीज़ का। तो जैसे कि हम लोग फिर दिन रात बैठ के पढ़ाई करते हैं, बाहर जाना हमारा बंद हो जाता है, हम लोग अच्छे से मेहनत करते हैं, फिर बार बार मतलब डिस्कशन, फिर मॉर्निंग क्लासेस और ट्यूशन वगैरह सब करते हैं। और उसके बाद फिर अचानक से हमें ऐसा पता चलता है कि एग्ज़ाम मतलब देने के बाद कि अचानक से रात में हम लोग को न्यूज़ मिलता है कि ये चीज़ कैंसिल हो गया है, तो हमें बहुत मतलब दुख लगता है कि अचानक से ऐसे कैसे हो गया। और अगर आप लोगों को पता था कि मतलब ये जो न्यूज़ है पेपर लीक होने का, ये व्हाट्सएप में पहले से ही मतलब आ रहा था, तो अगर ये चीज़ पहले से ही था तो आप लोगों को पहले पोस्टपोन कर देना चाहिए था एग्ज़ाम एग्ज़ाम लेके फिर उसको कैंसिल कर देना, ये तो फिर गलत बात हो गया ना।
अच्छा, चूँकि आप लोग कई दिनों से UGC-NET का तैयारी करते हैं, चूँकि जेआरएफ जेआरएफ का एक एज होता है, क्राइटेरिया होता है उनतीस से तीस, लेकिन जिस तरह का एग्जाम कैंसिल हुआ, जो अभ्यर्थी जेआरएफ में अब उनतीस तीस एज क्रॉस हो गए, उसके लिए क्या कहेंगे, कितना परेशानी झेलना पड़ा?
बहुत सारी परेशानियाँ हो सकती है, जैसे एज तो बहुत मैटर करता है जेआरएफ वगैरह में, और अगर जो लास्ट एज वाले होंगे वो लोग को तो और ज़्यादा दिक्कत होगा कि वो लोग अब कर नहीं पाएँगे जेआरएफ, ओनली पीएचडी कर पाएँगे, इसलिए बहुत सारी परेशानियाँ होती हैं, वो लोग कभी कर नहीं पाएँगे इसलिए।
अच्छा, आगे परीक्षा इस तरह ना हो उसके लेके आप लोग क्या कहना चाहेंगे आयोग को या बोर्ड को?
क्या बोले मैं?
मतलब आप लोग क्या मांग करते हैं, इस तरह परीक्षा हमेशा हो या इससे बेहतर रद्द जो हो, इससे कितना स्टूडेंट का मनोबल टूटता है?
इससे मनोबल तो बहुत ज़्यादा टूटता है। इससे सबसे पहले तो अपने रेगुलरिटीज़ को चेक करना चाहिए एनटीए को, और उन्हें जांच, एक सीबीआई जो जांच मांगी गई है उस जांच को अच्छी तरह से उसे करना चाहिए फिनिश, ताकि पता चल सके कि एक्चुअल वजह क्या है ये पेपर लीक हो जाने का बार बार। जैसे नीट का भी पेपर स्कैम आया था अभी, अभी इन एनटीए वापस नेट का एग्ज़ाम का फिर से आ रहा है, तो ये बार बार आने का ये वजह कहाँ है और कहाँ ऐसा लूप होल है कि फंस जा रहा है बार बार ऑफलाइन एग्ज़ाम्स में, जिससे लाखों विद्यार्थियों को बार बार परेशानी हो रही है। इस चीज़ पे ध्यान देना चाहिए एजेंसीज़ को।
अच्छा, एनटीए चूंकि बहुत सारा परीक्षा आयोजित करती है, तो आपको क्या लगता है कि प्रेशर के कारण ऐसा हुआ? चूंकि बहुत सारा परीक्षा अभी जैसे नीट में धांधली हुआ और अब फिर नेट में, तो आपको क्या लगता है कि जो एनटीए उस पर प्रेशर आ रहा है उसके कारण ये सब हो रहा है?
जी, मैं ऐसा सोचता नहीं हूँ कि ये प्रेशर के कारण हो रहा है, क्योंकि यूपीएससी भी एक ऐसी संस्था है जो कई सारी एग्ज़ाम्स को लेती है, उसमें कभी ऐसा जल्दी न्यूज़ नहीं आया है कि वो पेपर लीक हुआ है या कुछ भी, क्योंकि यूपीएससी का एग्ज़ाम शुरू से अंत तक आज भी ऑफलाइन मोड में ही हुआ और कभी पेपर लीक का न्यूज़ नहीं आया है। तो ये चीज़ एनटीए को भी अपने रेगुलरिटीज़ को चेक करना चाहिए और ऑफिशियल्स जो वहाँ पे हेड हैं, जो वहाँ के हेड है, जो डीन इतने सारे हैं वहाँ पे, ऑफिशियल्स ब्यूरोक्रेट्स बैठे हुए हैं, उन्हें इस चीज़ पे जांच पड़ताल करना चाहिए कि बेस रूट, बेस और ग्रास रूट लेवल पे दिक्कत कहाँ पे आ रही है, इस चीज़ पे ये इन्हें ध्यान रखना चाहिए।
अच्छा, क्या लगता है कि चूंकि अभी घपला जिस तरह सिस्टम हुआ है तो उसमें क्या सुधार की जरूरत है?
सर, सुधार की ज़रूरत है। एक तो पहले एनटीए जो है एजेंसी, अब हम एजेंसी देख के तो एग्ज़ाम नहीं देख सक, दे सकते ना। और जैसे घपला का बात हुआ और जैसे आपने प्रेशर का बात किया, सर अगर वो एजेंसी गठित ही हुई है एग्ज़ाम लेने के लिए तो उन, उन पे कैसा प्रेशर, उनको तो लेना चाहिए सही से एग्ज़ाम। और एनटीए का जैसे नीट हुआ तो नीट के बाद भी एक एग्ज़ाम हुआ था सर एनसीईटी का, वो ट्वेल्थ जून को हुआ था और उसी एग्ज़ाम के दिन वो कैंसिल हुआ है। तो ये सब अगर हो रहा था सर तो पहले जैसे मेरे साथी ने कहा कि पोस्टपोन पहले ही कर देना चाहिए था। जैसे हम लोग एग्ज़ाम दे के आए अठारह तारीख जून को और उन्नीस तारीख जून, उन्नीस जून को रात को दस बज के उन्नीस मिनट पे मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का, का आ रहा है कि नहीं आप लोग का ये कर दिया गया, कैंसिल कर दिया गया है पेपर। तो इससे प्रॉब्लम बहुत सारे हैं सर। और एनटीए का लूप होल तो है सर, अब चाहे वो अपर अथॉरिटी में हो या फिर ग्रास रूट लेवल या फिर लोअर हायरार्की में हो, कहीं तो लूप होल है सर ज़रूर।
अच्छा, आप बताइए, चूंकि पहले आप स्टेट लेवल में धांधली सुनते थे, चाहे जेएसएससी का हो या सीजीएल का हो, लेकिन अब सेंट्रल लेवल का जो एग्जाम होता है एनटीए के थ्रू, उसमें धांधली की बात सामने आती है, चाहे अभी सामने जो नीट का हुआ और फिर एनटीए नेट का एग्जाम रद्द कर दिए गए, इसको लेकर आप लोगों को कितना परेशानी हो रही है?
इसके लेके तो बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है, क्योंकि देख देखिए जैसे नीट का एग्ज़ाम, नीट का एग्ज़ाम भी बहुत ऐसा नहीं है कि आप नॉर्मल बच्चे ऐसे पढ़े एक दो घंटा और वो निकाल लिया। उन्होंने वो लोग भी बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं और फिर हम लोग नेट का एग्ज़ाम भी बहुत ज़्यादा मेहनत करके देते हैं और अचानक से फिर ये सब चीज़ होता है। ऐसा नहीं है कि ये पहली बार हो रहा है कि पेपर लीक हो गया है बोल के, लेकिन लेकिन मतलब ये जो होता है, ये जो हो रहा है बार बार, जैसे नीट पे हुआ फिर नेट पे हुआ, तो ये सब चीज़ अगर पहले अगर नीट पे हुआ तो आपको अगर नेट एग्ज़ाम लेना है तो उसमें आपको ज़्यादा सतर्क रहना चाहिए था कि ऐसा चीज़ ना हो और ज़्यादा स्ट्रिक्ट होना चाहिए था, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं और इस पे भी, इस पे भी फिर इसको कैंसिल कर दिया गया। तो ये सब चीज़ें जो है वो बहुत मतलब क्या बोले, दुख की बात है।
तो ये हमारे साथ विद्यार्थी थे जो UGC-NET की परीक्षा दिए थे इस बार, और जो इन लोगों को जब पता चला कि परीक्षा कैंसिल हो गया, रद्द हो गया, तो ये सब सारे छात्र काफ़ी परेशान है, निराश है, क्योंकि इन लोग कई सालों से मेहनत करते हैं। गांव से भी कुछ लोग आते हैं, किन्हीं का आर्थिक स्थिति भी ठीक नहीं होता है। इन सब के बीच फिर भी लोग जितने भी परीक्षार्थी हैं मेहनत करते हैं और आगे बढ़ने के लिए हमेशा प्रयत्नशील रहते हैं, लेकिन जब परीक्षा स्थगित हो जाती है तो विद्यार्थियों को काफ़ी निराश का सामना करना पड़ता है। और जितने भी छात्र हैं हमेशा यही मांग कर रहे हैं कि आगामी जिस तरह परीक्षा आयोजित हो उसमें गड़बड़ी सामने ना आए। फिलहाल हमें जी इजाज़त अपने सहयोगी सुशील तिर्की के साथ यशवंत कुमार, 99 न्यूज रांची।